अधर्निय प्रधन मंत्री मननिय नरंद्र मोधी जी को अपना बहुमोलिय ववानी हमारे विटी आर वासी के समने रखने के लिए अनुरत करते हैं नमस्कार बंदु हकल केने आसे अपनों अलोग कुलंबई लोगोफर नांग तंग मोनहामा बोरईदांग मैं पिछली बार यहाँ बोडो लेंड टेरिटोरियल रीजन के इतियासिक समझोते के समय आया था तब भी आपने भारी संख्या पहुँचकर नसर मुझे पूरे हिंदुस्तान को एक नया विश्वास दिया था और आज इतनी बड़ी तादाद में हैं आप सभी आशिरवात देने के लिए पहुचे हैं मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ मैं देख रहा हूँ कि वहाँ पीछे सारी जो कर्टन बनाई थी वो हटानी पड़ी बारिस आ गई सुबे लेके आनायका लोगों का नहीं रुका यही आपका प्यार है इस पवित्र धर्ति पर बार बार आना आपके दर्शन करना आपके आशिरवात प्राप्त करना इससे बड़ा जीवन का और सवभाग यह क्या हो सकता है अभी प्रमोजी ने कहा कि पियेम हमारे घर के सदस्य है आप सभी का यह ने आपका है विश्वास मेरे लिए अमुल्य है मुझे भावुक करने वाला है और आपका मैं घर का सदस्य हूँ तो आपका मुझे पर पूरा पूरा अधिकार भी है हम मिलकर इस विश्वास को दोनों मिलकर के दिनों दिन और मजबूत करेंगे हम मिलकर इस शेत्र का विकास करेंगे हम मिलकर यहां की गवरोवशाली परंपराओं को आगे बढ़ाएंगे मैं बोडोफा उपेंद्रनाद ब्रह्माजी को नमन करता हूँ स्रिमत संकर देव गुरुदेव कालिचरन ब्रह्माजी और गुरुदेव मादर राम ब्रह्माजी जैसी संत आत्माओं से जुड़ी इस धर्ती का मैं बंदन करता हूँ इनी के आशिरवाद से एंडिये सरकार यहां सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास को आधार बनाकर इसी मंत्र को लेकर के आप लोगों के कल्यान के लिए आप लोगों के सपने पूरे करने के लिए जी जान से जुटे हुए है इसलिए पहले चरण की बोटिंग में असम के लोगों ने एंडिये को भरपूर आशिरवाद दिया है पहले चरण की बोटिंग ने असम ने डबल इंजीन की सरकार की भव्वे विजय पर महौर लगा दी है और आज भी जुम्बतदान चल रहा है सारी खबरे उत्साजनक है भाईयो बहनों पूरा हिंदुस्तान इस बात को जानता है कि यहां के नवजवानों में फुटबॉल बहुत फेमस है अगर मैं उनी की भाशा में कहूँ तो कॉंग्रेस और उसके महाजूट को यहां के लोगों ने फिर रेड कार दिखा दिया गया है साथियों असम के विकास के लिए असम के लोगों का विस्वास NDA पर है असम में शांति और सुरक्षा के लिए असम के लोगों का विस्वास NDA पर है असम के सम्मान और संस्कृति की सुरक्षा के लिए असम के लोगों का विस्वास NDA पर है और इसलिए असम को दस्षों को तक लूटने वाली असम के संसकुर्थी को तबाह करने का सपना देख रहे हैं महा जूट वाले बौकला रहे हैं महा जोत वाले बड़े जूट बोलेंगे अब फाय फिलाएंगे लेकिन असम के लोगों को उनसे साफधान रहना है सतर्क रहना है ये बाते कितनी जरूरी हैं ये कोकरा जार से बहतर भला कौन समझ सकता है ये चुनाव महा जोत के महा जूट और डबल इंजिन के महा विकास के बीच है कॉंग्रेस ने हमारे सत्रों हमारे नामगरों को अवेद कप्जागिरों के हवाले किया एंडिये ने उन्हें मुक्त किया कॉंग्रेस ने बराक, ब्रह्मपुत्र, पहाड, मैदा, सब को भड़काया अंदर अंदर टकराव करवाया एंडिये ने इनको विकास के सेतु से जोड़ा है दिलों को दिलों से भी जोड़ा है कॉंग्रेस ने इन खेत्रों को पानी, बिजली, गैस, सड़क ऐसी सुविधाओं के लिए तरसाया सालों तक तरसाया एंडिये हर सुविधा घर तक पहुचा के ले के लिए आज जीजान से जुटी हुई है कॉंग्रेस ने टी गार्डन में काम करने वाले साथियों को कभी पूछा तक नहीं ये एंडिये की ही सरकार है जिसने टी गार्डन में काम करने वाले मद्दुर भाई बेनों की हर चिंता के समाधान का प्रयास किया सवा तीन लाग से जादा परिवारों को भूमी के पट्टे देना हो मजदुरी बढ़ाना हो टी गार्डन में काम करने वाली बेहनों बेटियों का जीवन आसान बनाना हो ये एंडिये की सरकार ने ही पूरी चिवडता के साथ पूरी संबेदन सिलता के साथ और सबका साथ सबका विकास सबका विकास मंत्र को ले करके पूरन करने का प्रयास किया है साथियों ऐसी कोई जनजाती नहीं जिससे कॉंग्रेस ने विश्वास गात नहीं किया वहीं एंडिये सरकार कोच राजबाउशी मौरान मोटोक सूतिया सबी जातियों के हीत में कदम उठा रही है इसके लिए नई डेवलप्मेंट काउंसिल बनाने का काम यहां तेजी से चल भी रहा है हमारी कोशिस है कि हर जनजाती को उनकी परंपरा उसकी भाशा उसके रोजगार के लिए सुरक्षा भी मिले सम्मान भी मिले इस दिशा में निरंतर काम जारी है भाई और बहनों मुझे संतोश है कि 2016 में बिटी आर में वो 2016 में बिटी आर में शांती और विकास का जो बादा हमने किया था उसे लेकर हमने बहुत इमानदार प्रयास किया है कॉंग्रेस के लंबे शांसन ने असम को बम, बंदुक और ब्लॉकेड में जोंक दिया था एंडिये ने असम को शांती और सम्मान की सौगात दी है आप याद किजिए यह अटल जी की ही एंडिये सरकार थी जिसने बोडो लेंड टेरिटोरियल काउंसिल का अधिकार आपको दिया और यह भी देखिए एंडिये की वरतमान केंदर सरकार है जिसने स्थाही शांती के लिए अहितियासिक बोडो अकार पर मुहर लगाई है आज बी टी आर का विस्तार भी हुआ है और विकास की नई शुरुवाद भी हुई है बोडो लेंड के स्थाही विकास के लिए हमारा मंत्र है पीस, प्रोग्रेस और प्रोटेक्शन यानि शांती, समुरुद्धी और सुरक्षा बीते वर्सों में बोडो लेंड, टेरिटोलियर, रीजन के विकास के लिए सैंकडो करोड रुपिये विशेश तोर पर दिये गए है इसके तहट अनेक प्रोजेक्श पर काम हो रहा है कोकराजार में मेडिकल कॉलेज के निर्मान का कार्य तेज गति से चल रहा है पन्रा सो करोड रुपिये का पैकेज गोशित किया गया है उसको भी तेजी से लागू करने की कोशिश की जा रही है बोडो लेंड उनिवर्सिटी सेंट्रल इंस्टिटूट और टेक्नोलोजी बिनेश्वर भंबा इंजिनेरिंग कॉलेज बोडो लेंड भवन ऐसे अनेक काम अब यहां की पहचान बन रहे है बोडो समाज की संस्कृती यहां की पहचान यहां की भाषा यहां की परंपराएं इन सब की सुरक्षा यह भी हमारा पहला संकल्प है और इसको पूरा करना हम अपना दाई तो मानते हैं तुलंगा पुरी में बोडो फा उपेंदरनाज ब्रह्मा जी के नाम से एक कल्चरल कॉंप्लेक्स और सेंटर फ़र एक्सलेंसी यहां का गवरव और बढ़ाएगा यही नहीं बोडो भाषा को संभीधान के एच सिजूल में डालने का काम भी किया जा चुका है बोडो समाज की पहचान को सुरक्षित रखने के लिए और सम्रुद्ध करने के लिए NDA सरकार प्रतिबद्ध है साथियों शांति और विकास के इसी विश्वास के कारण BTR चुनावों में आपने भाजपा को भरपूर समर्थन दिया United People's Party लिबरल के साथ हमारे गड़बंदन को सेवा का आउसर दिया जो प्यार आपने काउंसिल चुनावों में दिया है उससे भी अधिक आशिरवाद विधान सभा के लिए मिलेगा यह मैं आज मेरी आखों के सामने देख रहा हूं कोई भी पॉलिटिकल पंडित देख ले यह क्यान न जा रहा है मैदान छोटा पड़ गया मैदान छोटा पड़ गया बैद दूर दूर यह जो बाउंडरी बनाई है उसके पीषे भी लोगों को देख रहा हूं भाई योर बेनो लंबे समय के बाद असम में शांती लोटी है जो साथी बंदुख छोड़ कर लोटे हैं उनकी हर संभाव सहायता के लिए NDS सरकार प्रतिबद है अभी भी जो साथी नहीं लोटे हैं उनसे भी मेरा अग्रह है कि शांती और विकास के इस मिशन से आप भी जुड़ जाईए साथियो कॉंग्रेस के कुशासन ने कैसे कोकरा जार को सालों साल तक हिंसा में जुलस ने दिया ये आप और हम कभी भी भूल नहीं सकते कोकरा जार की युवा कोकरा जार की बहने कोकरा जार का हर नागरी प्रिक हिंसा का वो दौर भूला नहीं है उस दौर में दिल्ली से लेकर गोहाटी तक कॉंग्रेस की सरकारे चूप चाप तमासा देखती रही और आज हिंबत देखिए कॉंग्रेस एक महाजूठ बनाकर एक बार फीर कोकरा जार सहीद पूरे बोडो लेंड टेरिटोरियल रीजन को चलने निकले हैं जिस दल के नेताओं ने कोकरा जार को हिंसा की आग में जोका था आज कॉंग्रेस ने अपना हाथ और अपना भाग्य उन लोगों को थमा दिया है जिन लोगों को कॉंग्रेस ने तब अपने वोड बेंग की खातिर बचाया था उनी के सहारे आज कॉंग्रेस असम में सत्ता हासिल करने के लिए सपने देख रही हैं भाई और भेनों कल एक वीडियो में पूरे असम ने देखा है कि कैसे असम की पहचान असम की बेहनों के स्रम के प्रतीक यहां की एक पहचान गमोसा गमोसा का सरे आम अप्मान किया गया असम को प्यार करने वाला हर व्यक्ति इन तश्विरों को देख कर बहुत आहत है बहुत गुस्से में हैं कॉंग्रेस के नेता बार बार कहते हैं यह ताना चाबी वाले असम की पहचान है कॉंग्रेस के जूट उसकी साजीस को समझे सब्ता में वापक के वापसी के लिए कॉंग्रेस इन लोकों के सामने समर्पन कर चुकी है इस अप्मान की सजा कॉंग्रेस को तो मिलेगी ही इस पूरे महा जूट को मिलेगी साथियों असम की ये शांती हम सभी ने बहुत मुश्किल से हासिल की है इसको अब किसी भी हालत में कॉंग्रेस और उसके साथियों के हाथों लूटने नहीं देना है कोकराजार बीटियार सहीत पूरे असम के विकास से कॉंग्रेस का कोई सरोकार नहीं है इनको सिर्फ अपनी जेब भरने से अहम की संस्कृति को तबाह करने से मतलब है इसी कोशिश में ये महा जोत का नाम का महा जोत यहां लगा हुआ है भाई और बहनों असम के निरन तर विकास के लिए डबल इंजिन के सरकार बहुत जरूरी है यानि केंद्र में भी अंडिये सरकार राज्य में भी अंडिये सरकार जब दोनों की ताकत लगती है तो और तेजी से काम होता है आज रेल हो रोड हो या हवाई कनेक्टिविटी इस छेत्र में कनेक्टिविटी बढ़ाई जा रही है गरीब को अपना पक्का घर मिले इसके लिए प्रधान मत्री आवास योजना के तहत ही कोकराजार में हजारों गरीबों के लिए घर बनाए गए है इसी तरह तॉयलेट की सुविदा से भी हर गरीब परिवार को जोड़ा गया है गर और तॉयलेट के बाद अब हर गर जल पहुँचाने का काम तेजी से चल रहा है अभी तक करीब साड़े चार लाग नल कलेक्शन दिये जा चुके हैं दो मेई के बाद घर घर पाइप से पानी पहुँचाने के जब्यान को तेज किया जाएगा इसका बहुत बड़ा लाफ हमारी बहनों को होगा बेटियों को होगा साथियों असम्मे महिला ससक्ति गण के लिए एंडिये सरकार तेजी से काम कर रही है केंद्र की योजनाओं को यहां की सरकार ने ना सिर्व लागों किया बलकि उनमें अपनी तरब से भी काफी मदद जोड़ी है गर्पवती महिलाओं को विशेस मदद हो टीका करण हो टीका करण की व्यवस्ता हो ऐसे अनेक प्रयास यहां तेजी से किये गए है सेल्फ हेल्फ ग्रूप के माद्यम से महिलाओं को रोजगार से जोड़ने में भी असम के एंडिये सरकार आगे रही है कनकलता महिला सबली करण योजना के प्रसंसा चारों तरफ हो रही है बहुत हो रही है इसके तहट सेंकड़ों करोड रुपिये बहनों के समुओं को दिये गए है लड़कियों को उच्च सिक्षा के लिए प्रोच्साहित करने के लिए अनेक महिला कॉलेज भी खोले गए है भाई और भेनों असम्में पढ़ाई कमाई जबाई और सिंचाही की सुविदाएं मिले इसके लिए हर स्तर पर काम किया जा रहा है यहां के हजारों किसान हमारे हजारों किसान साथियों को पी एम किसान सम्मान निदी का सीधा लाब मिल रहा है कोकरा जार में खेती और खेती से जुड़े वियापार के लिए बहुत संभावनाए है इसके लिए भंडारण से लेकर ट्रांस्पोर्ट से जुड़ा आदुने की इन्फासेक्चर त्यार करना हमारी प्रत्मिक्ता है इसके लिए केंद्र सरकार छोटे किसानों के किसान उत्पाज़क संग बना रही है और उनको विशेष फंड से मदद भी दे रही है बैंबू को लेकर हमारी सरकार ने जो नियम बढ़ला है उससे बैंबू के ट्रांस्पोर्टेशन की सुविदावार आसान हो गई है इसी तरह यहां जैसे जैसे कनेक्टिविटी का इंफासेक्टर बैतर होता जाएगा वैसे वैसे टूरिजम विशेष रुप से इको टूरिजम इसका भी लाप अहम सेंटर बनता है आजगा आने वाले पांच सालों के लिए हमारे हर काम के लिए असम भाजबाने संकल वपत्र सामने रखा है शांति और विकास का ये डबल एंजेन मजबूत हो इसके लिए NDA के हर उमिद्वायर को जिताना है प्रमोज जी जैसा नेत्रुत्वा जिसमें आत्मे विश्वात भरा है जिसमें वीजन भरा है ऐसे नेत्रुत्वा को लेकर के हम आगे बढ़ना चाहते हैं मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए मैं कहूंगा फिर एक बार आप पूरी ताकत से बोलिए NDA सरकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार असम्में होगी महाजूत के महाजूत के महाजूत की महाहार कि आप सब का बहुत बहुत धन्वाद मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद